हर बात पर चुप हो जाना ठीक बात नहीं है। हालाँकि कहा तो ये भी गया है कि एक चुप सौ को हराएगा, लेकिन चुप रहकर मिली इस जीत का दाम शायद हमें अपने आत्मसम्मान से देना होगा। इसलिए जहाँ ज़रूरी है, वहाँ अपनी बात भी ज़रूर रखनी चाहिए और जवाब भी देना चाहिए। लेकिन इस बात का भी हमें पूरा ध्यान रखना चाहिए कि जो हमसे प्यार करते हैं, हमारी परवाह करते हैं, बस उनका दिल ना दुखे। तो फ्रेंड्स, इसी विचार के साथ आज के दिन की शुरुआत करती हूँ और मैं आप सभी का अपने परिवार में स्वागत करती हूँ। तो अभी मॉर्निंग में मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट Nivi और Nivi के पापा के लिए और आज Nivi को स्कूल नहीं जाना है और उनके पापा के लिए बस मैं ब्रेकफास्ट में अभी Nivi के लिए बना रही थी आलू का पराठा। तो थोड़ा सा आलू के पराठे में मैंने थोड़ा सा चीज़ भी डाला है और थोड़ा सा पनीर भी रखा था, तो मैंने सोचा इसको भी डाल दूँ क्योंकि Nivi वैसे तो ये सारी चीज़ें नहीं खाती है। पर ये रहता है कि जैसे आलू के साथ मिक्स कर देते हैं ना, तो उसको थोड़ा पता नहीं चलता है और वो खा लेती है। तो बस अभी पहले मैं Nivi के लिए पराठा बना रही हूँ और उसके बाद जब उनके पापा रेडी हो जाएँगे तो फिर मैं उनको भी दूँगी। और लंच मैं बना चुकी हूँ। तो आज इनको थोड़ा सा लेट जाना था, तो आज मेरा काम थोड़ा सब कुछ थोड़ा टाइम से हो गया, मुझे थोड़ा टाइम मिल भी गया। तो बस सारा लंच मैंने सब कुछ बना के रख दिया है। अभी बस इनका Nivi के पराठा सेकूँगी, फिर उसके बाद मैं इनका tiffin पैक करूँगी। Nivi के लिए जो मैंने आलू का मिक्सचर तैयार किया है तो ये एकदम बिल्कुल सादा है, इसमें केवल नमक डाला है, पनीर, चीज़ और आलू डाला है बस। और अभी जब Nivi के पापा का बनाऊँगी तो उसमें मैं थोड़ा सा अनियन वगैरह डालूँगी, तो Nivi वो सब निकाल निकाल के अलग कर देती है, इसलिए मैं Nivi के में नहीं डालती हूँ। और जितना आलू बचा था तो Nivi उसमें नमक लगा के ऐसे ही ले गई है। तो Nivi का पराठा मैंने रेडी कर दिया है और अब मैं करूँगी पहले husband का tiffin पैक, उसके बाद मैं उनके लिए पराठा बनाऊँगी। तो आज मैंने रोटी वगैरह सब कुछ मैंने पहले से ही बना के सब रख लिया था। तो दाल मैंने आज बनाई है, अरहर की दाल बनाई है, क्योंकि Nivi घर में रहती है तो Nivi को मोस्टली वही पसंद रहती है। वैसे खा तो सब लेती है, पर यह होती है कि वो अरहर की दाल थोड़े ज़्यादा अच्छे से खा लेती है। और मैंने साथ में बनाई थी बीन्स और आलू की सब्जी और थोड़ी सी गोभी भी रखा था, तो वो भी मैंने साथ में डाल दिया था। और अब बस मैं रोटी पैक कर दूंगी। मेरे husband को ऑफिस में मतलब tiffin में बहुत ज़्यादा चीज़ें ले जाना उनको मतलब पसंद नहीं है। एक्चुअली उनको ना अपना tiffin बहुत ज़्यादा भारी लगता है, तो वो सबसे ज़्यादा इसको कहते हैं कि मतलब ये इतना ज़्यादा हैवी हो जाता है मेरा tiffin. पहले प्लास्टिक का मिल्टन वाला था, पर अब वही होता है कि मिल्टन वो प्लास्टिक हमें यूज़ नहीं करनी चाहिए, इसलिए अब मैं वो tiffin इनको देती नहीं हूँ। और ऑफिस में माइक्रोवेव भी रहता है, तो ये रहता है कि एक ग्लास का tiffin होता है तो उसमें खाना गर्म भी कर लेते हैं ये।
तो बस अब मैंने इनका tiffin दे दिया है इनको, ये ऑफ़िस जा चुके हैं और अब मैं कर रही हूँ सारे कपड़ों को फोल्ड। तो अभी सुबह सुबह ये सारे कपड़े बाहर से उठाए और एक दो जैकेट वगैरह रह गई थी मेरी वॉश होने के लिए। तो ये जो लास्ट टाइम तक मैंने निकाल के रखी हुई थी कि एक Nivi के लिए, एक इनकी पापा की, तो ये सब कुछ भी मैंने वॉश कर दिया है और ये वाली जैकेट मैं घर में ही वॉश कर लेती हूँ, ईजी से वॉश करती हूँ। तो ये दोनों जैकेट मैंने वॉश करके रख दी हैं और अब बस मैं सारी अब क्लीनिंग करूँगी, उसके बाद मैं पहले Nivi को नहलाऊँगी, फिर मैं नहाऊँगी। आज ये वाला मुझे बेड भी खोलना था क्योंकि अभी हम लोगों को एक जगह बर्थडे पार्टी में जाना है इनके ऑफ़िस का, तो थोड़ा सामान वगैरह भी मुझे बेड से निकालना था, अपनी साड़ी वगैरह। तो अब देखती हूँ मुझे टाइम मिलेगा तो मैं खोलूँगी और अभी मैं नहा के आ चुकी हूँ और आज मैं सोच रही हूँ इवनिंग में ढोकला बनाने के लिए। तो मैंने सोचा उसका मैं बैटर तैयार करके उसको थोड़ी देर के लिए रख देती हूँ, तो जब तक ये आएँगे तो क्या होता है ना कि अगर बैटर हम पहले से रेडी करके रख देते हैं तो थोड़ा उसमें जो खमीर है वो बहुत अच्छा हो जाता है, तो बहुत ही अच्छे ढोकले बनते हैं। तो मैं उसको पहले से ही थोड़ी देर के लिए मैं बना के पेस्ट को रख देती हूँ। तो ये है कि शाम तक जब तक मैं बनाऊँगी तब तक काफ़ी अच्छा खमीर उठाता है, तो उसमें हमें बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और बहुत ही अच्छे एकदम soft ढोकले बनते हैं। तो मैंने ढोकला, मैं जब भी ढोकला बनाती हूँ ना तो मैं उसमें थोड़ी सी सूजी मिक्स करती हूँ। तो वैसे मैंने बेसन लिया है और उसमें मैंने दो चम्मच के करीब, दो तीन चम्मच के करीब मैंने सूजी मिलाई है, छोटी चम्मच, यही जो मैं जिससे मैंने बेसन डाला था। और बस अब मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से दोनों ही चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो जिससे ये बे, बेसन जब हम मिक्स करते हैं ना तो जब इसमें थोड़ा सा दरदरा सा जब ये लगता है तो बस इतनी सूजी में मिलाती हूँ। और अब मैंने इसमें डाल लिया है थोड़ा सा दही और अब बस इसमें पानी डाल के और इसको एक एकदम स्मूथ सा थोड़ा पेस्ट बना लेते हैं, जैसे इडली का बैटर हम रेडी करते हैं। तो बस मैं वो मैं तैयार कर लूँगी और इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ी सी चीनी डाली है, थोड़ा सा नमक डाला है और थोड़ी सी हल्दी डाली है। हल्दी से थोड़ा सा क्या होता है ना, येलो कलर आ जाता है, क्योंकि बेसन से उतना ज़्यादा येलो नहीं आता है। तो ये होता है कि एकदम ढोकले वाला जो कलर है ना येलो, तो वो आ जाता है, तो ढोकले काफ़ी अच्छे दिखते हैं।
होता।
और अब मैं ये जब Nivi के पापा आएँगे शाम को मैं तभी बनाऊँगी। तो अभी इवनिंग में मैं बैठी हूँ Nivi को थोड़ा पढ़ाने के लिए, दिन भर ये बिल्कुल नहीं पढ़ती है और Nivi के पापा भी आ चुके हैं। तो Nivi को मैंने बोला, मैंने कहा कि पापा तुम्हारे साथ बोले कि मैं अभी खेलूंगी, तो मैंने कहा नहीं, जब तक आप पढ़ाई नहीं करोगी पापा आपके साथ नहीं खेलेंगे। तो Nivi के पापा भी Nivi को गुस्सा कर रहे थे, तो Nivi डर के मारे बैठी हुई थी <laughs> और मैं वो स्पून लेकर बैठी थी Nivi को पिटाई करने के लिए, पर मैं ऐसे मारती नहीं हूँ उसको। पर ये होता है कि वो शैतानी तो खैर बहुत ज़्यादा करती है, मतलब बिल्कुल, पर ये होता है कि ये मानती भी केवल मेरे से है, मतलब अपने पापा से तो बिल्कुल भी नहीं डरती है। एक हम लोगों का टाइम होता था कि जब हमारे पापा घर आते थे तो हम लोग मतलब कहीं पर भी होते थे, कुछ भी कर रहे होते थे तो सीधे पढ़ाई करने बैठ जाते थे या उनके सामने तो मतलब ऐसे जाते नहीं थे। पर आजकल के बच्चों का मतलब सबसे ज़्यादा इनका अपने पापा के साथ होता है कि मतलब उन पापा से तो खैर बिल्कुल भी Nivi बिल्कुल भी नहीं डरती है। और Nivi के पापा भी मतलब ऊपर ऊपर से डांटते हैं बस, वैसे कभी भी गुस्सा नहीं करेंगे, बस वो मुझे मुझसे ही बोलते हैं कि नहीं तुम देखो, तुम देखो ये ऐसा कर रही है।
तो मुझे को इसको हैंडल करना पड़ता है और ये मेरे से ही बाज आती है लड़की। तो बस अभी ये बैठी है तो अभी थोड़ा मुझे भी थोड़ा सा काम था तो वो भी मैं करने बैठ गई थी। और ये रहता है कि अगर बच्चा देखता है ना तो मैं कहती हूँ ना हमेशा कि बच्चा हमेशा फॉलो करता है। वो आपको, आप उससे अगर कुछ कहोगे करने को तो वो नहीं करेगा, बट अगर आप उसके सामने कुछ करोगे तो वो हमेशा आपको कॉपी करेगा।
Zero fifty
और लिखो, और आती है आगे?
nine.
थोड़ा सा और, थोड़ा सा और लिख लो, हंड्रेड तक कर लेते हैं, हंड्रेड तक कर लेते हैं।
Nine.
हाँ, एक जस्ट जेली मिलेगी। हम्म, जल्दी, पापा भी हैप्पी हो जाए।
अभी मैं दिखा
हंड्रेड तक कर लो, हंड्रेड तक कर लो, हंड्रेड तक Nivi, अरे हंड्रेड तक कर लो।
हो जाएँगे।
हंड्रेड तक करती तो पापा और हैप्पी हो जाते।
I need the green color.
Nivi आप टॉर्टराइज करो, इसको करो पूरा, टर्टल को करो पूरा।
नहीं मैं पापा
पापा को वो करने दो, आप ये वाला करो।
नहीं गर्ल्स का गर्ल्स वाले में बॉयज़ का बोलना
तो बॉयज कौन सा है?
मम्मा को कुछ नहीं पता।
ये।
ये बॉय है, टर्टल बॉय है।
हाँ चलो कर ले बॉय।
किसने बताया?
इसने खुद ही बोला था ना एक बार कि मैं बाय ऐसे करके बोला था ना,
वो बॉय है टर्टल। तो फिर ये पापा गर्ल को पापा क्यों कर रहे हैं? पापा तो बॉय हैं।
क्योंकि पापा Nivi की हेल्प कर रहे हैं।
हाँ ताकि मैं ताकि मैं थकना चाहूँगा ना पापा।
हम्म,
हम्म, थक ना जाऊँ।
वो छोटी है ना, स्मॉल है अभी।
तो जब तक Nivi और पापा कलर कर रहे हैं तब तक मैं कर रही हूँ ढोकला रेडी। और आप मेरे सांचे को देख के सोच रहे होंगे कि मैं इडली बना रही होगी या ढोकले। तो एक्चुअली मेरे पास ढोकले का कोई सांचा नहीं है और मेरे पास कोई ऐसी थाली नहीं है, जैसे बहुत से लोगों को मैंने देखा है ना, वो किनारे वाली जो थाली होती है उसमें भी बना के वो कढ़ाई में बना लेते हैं। तो मेरे पास ऐसी कोई थाली भी नहीं है। तो मुझे ये ना ढोकले जो इडली का सांचा होता है ना, उसमें मुझे बनाना बहुत ज़्यादा ईजी लगता है, क्योंकि टेस्ट मैटर करता है, शेप क्या मैटर करेगा। तो इसलिए मैं इसको इसमें ही बना लेती हूँ। और अभी मैंने बस इसमें इनो मिक्स कर लिया है। और ये देखिए मेरा इसमें बैटर में कितना अच्छा खमीर उठाया था और मतलब एकदम फूला फूला सा एकदम ये हो रहा है, मतलब जितना मैंने रखा था ना उसका डबल हो गया है ये। और अब बस मैं इसको सभी सांचों में भर लूँगी। और मैंने इसकी सारी जो प्लेट्स हैं उसमें सब में ऑयलिंग कर ली थी, थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। और जो इसका बैटर है ना, मुझे वही लग रहा था कि जैसे वो उस दिन मैंने इडली बनाई थी ना, वो एकदम से मेरी फूली नहीं थी, वो बेकार हो गई थी। तो इसलिए मुझे ना वैसे घर का बना हुआ बैटर ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और ढोकले मैं कभी भी मतलब बाज़ार वाला जो मिक्सचर जो पैकेट आता है ना, उससे तो मैं खैर ढोकले कभी नहीं बनाती हूँ, क्योंकि ढोकले मेरे मुझे लगता है कि मतलब मैं घर पे ही अच्छे बना लेती हूँ। और थोड़ा सा बैटर बच गया था तो उसको मैंने, ये मेरा छोटा सा एक tiffin था तो मैंने इसमें डाल दिया, क्योंकि इसमें बैटर में इनो मिक्स है, तो इनो से क्या होगा ना, फिर थोड़ी देर रखा रहेगा ना तो ये बैटर ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए मैं इसको बना दूंगी माइक्रोवेव में।
और वैसे तो मैं पूरा भी माइक्रोवेव में बना सकती हूँ, पर मुझे माइक्रोवेव से ज़्यादा अच्छे ये लगते हैं कि जो ये मैं भगोने में बनाती हूँ ना, इसके जो सांचे में, वो मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। माइक्रोवेव वाला बहुत ज़्यादा मतलब उतना मेरा फूलता नहीं है या मुझे ढंग से बनाना शायद आता नहीं है। तो अभी मैंने इतना सा बस मिक्सचर इसमें रख दिया है तो वो भी मेरा रेडी हो गया है और अभी मैं इसको करूँगी फ्राई। एक्चुअली मुझे ना वो पानी वाले ढोकले मेरे husband को पसंद नहीं है, उन्हें ये फ्राई वाले ढोकले पसंद आते हैं। तो मैं इसको प्याज और हरी मिर्च डाल के फ्राई करती हूँ, थोड़ा मसाला वगैरह डाल के, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और पानी वाले ढोकले तो क्या होता है ना, यहाँ मार्केट से ले आओ तो वो खा लो, तो वो मतलब हम लोग को नहीं पसंद आते हैं। तो इन वो तो आज ना मेरे पास धनिया नहीं थी, वरना मैं चटनी और बनाती अभी, तो चटनी के साथ ही बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं। तो बस मैंने अनियन कट कर लिया है और ये मेरे ढोकले देखिए कितने बढ़िया एकदम फूले फूले से बने हैं। काश उस दिन इडली भी ऐसी बन जाती तो मज़ा आ जाता, पर कोई नहीं। अब मैं इसमें एक चाकू डाल के मैं देख रही हूँ तो ये मेरा बिल्कुल भी बैटर चिपक नहीं रहा है, तो ये एकदम रेडी है मेरी इडली, सॉरी ढोकले। तो बस अब इनको थोड़ा देर के लिए निकाल लेंगे, ठंडा होने के बाद मैं इनको फिर सांचे में से निकालूंगी। तो ये सारी चीज़ें मेरी रेडी हो चुकी हैं। और ये जो tiffin वाला था ना, इसको पहले मैं इसको कट कर लूँगी। तो ये मेरा स्क्वायर पीस का बन गया था। और अब ये मेरा ढोकले भी मैं निकाल के इनको सबको सांचे से बाहर निकाल लूँगी। तो थोड़ा सा इनको ठंडा हो जाने दूंगी, फिर इनको निकालूंगी, तो जिससे क्या होगा ना, ये चिपकेंगे नहीं। तो अब बस कढ़ाई में मैं डालूंगी थोड़ा सा तेल, और तेल डाल के फिर मैं इसमें करूँगी इसको फ्राई। और तब तक मैं सांचे में से ये सारे ढोकले निकाल लूँगी। ये देखिए कितना soft बना है, एकदम पूरी जो पीछे जाली होती है ना, वैसी जाली सी पड़ जाती है इसमें। तो बहुत ही अच्छे बनते हैं ये ढोकले मेरे। और आप भी कभी ऐसे बेसन के साथ ना सूजी मिक्स करके बना के देखिएगा, तो बहुत ही अच्छे बनते हैं ढोकले। तो बस अब मैं इसमें कढ़ाई में प्याज और मैंने हरी मिर्च डाल दी है, अब मैं इसको फ्राई करूंगी ढोकले को। और वैसे मैं इसमें ना थोड़ा सा नींबू भी डालती हूँ, पर ये था कि आज मेरे पास नींबू भी नहीं था। तो बस जो चीज़ें घर में होती है ना, मैं उन्हीं से कुछ ना कुछ बनाने का सोचती हूँ, क्योंकि वही रहता है कि फिर अब ये नहीं है वो नहीं है, तो इस चक्कर में कभी-कभी चीज़ें बन भी नहीं पाती हैं। और मेरा ढोकले मतलब ये बहुत दिनों से कह रहे थे कि मुझे ढोकला खाना है, तो अब बस मैंने इसमें मिला दिया है थोड़ा सा मैगी मसाला, जो मार्केट वाला जो पाउच आता है वो एक मैंने इसमें डाल दिया है। बस इतनी ही चीज़ों से ये बहुत ही ज़्यादा यमी बन जाता है। तो मेरे ढोकले रेडी हैं। तो आप लोग भी इस तरीके से ढोकले अपने अपने घरों में बनाइए और खाइए। और फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं करती हूँ आज के व्लॉग का एंड, और मैं करती हूँ अपने ढोकले एंजॉय। और जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो जल्दी मिलते हैं अब नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care.